Hello everyone, welcome back to my channel Divinity Tarot 6 by Truth always exposes darkness. तो कैसे सब लोग? I hope everyone is fine and you are taking good care of your health as health is important. तो आज का टॉपिक कुछ इस तरह से है कि आपके ज़िंदगी में आपके पार्टनर जो है उनकी CurrentFeelings क्या है वो हम अपडेट आपको देंगे एंड डेफिनेटली हम ये भी देखेंगे कि आने वाले समय में रिलेशनशिप का क्या होगा ऑब्वियसली, और आपका भी FEELINGS क्या है, और हम पर्सनल मैसेजेस को भी देखेंगे। So let's see universe फिर गाइड्स प्लीज़ गाइड करें कि मेरे जो व्यूअर्स हैं उनके ज़िंदगी में उनके पार्टनर जो है इस वक्त क्या महसूस कर रहे हैं। So universe फिर गाइड्स प्लीज़ गाइड करें कि मेरे जो व्यूअर्स है पर्सन जो है इस वक्त क्या महसूस कर रहे हैं। आप अपने पर्सन के साथ पूरी तरह से कनेक्ट रहिएगा थ्रू द टेलीपैथिक कनेक्शन। सोचो सिर्फ उनके बारे में। So we do have the sun, we do have the tower, यहाँ पे है हमारे पास the death card, we do have the magician. चार मेजर आर्कना यहाँ पे ही है। I hope you can see it properly. यहाँ पे है नाइन ऑफ स्वॉर्ड्स और यहाँ पे है हमारे पास the hanged man. One two three four five, there are five major arcanas. Bottom of the deck B major arcana, that is the star. So यहाँ पे बेसिकली इंसान जो है वो क्या सोच रहे हैं, क्या करना चाहते हैं, वो हमको आपको डिटेल्स बताएंगे। लियो है, एरीज एंड स्कॉर्पियो है, जेमिनाई है, एक्वेरियस, जेमिनाई एंड लिब्रा है, पाइसिस एंड एक्वेरियस है। बाकी साइंस अगर आए नहीं कोई बात नहीं, क्योंकि हम वेरीफाई के टाइम पे देखेंगे। दूसरा है हम मुद्दे पे आ जाते हैं। यहाँ पे इंपॉर्टेंट नंबर्स है 19, 16, 13, 9, 12 एंड 17। आपके पर्सन इस वक्त क्या सोच रहे हैं एंड चाहते क्या है, इंटेंशंस क्या है। कुछ लोगों के लिए आपके पर्सन जो है देखो, they are really very optimistic, बहुत ज़्यादा शुभ शुभ ये सोच रहे हैं, ठीक है। इनको ऐसा लग रहा है आप दोनों की जो कनेक्शन है, okay, it is really very auspicious, बहुत पवित्र है और ये किसी भी तरह से टूटना नहीं चाहिए। बट अनफॉर्चुनेटली क्या हुआ, कुछ लोगों के लिए ये ब्रेकअप हो गया क्योंकि ये इंसान ने आपको अपने ज़िंदगी में प्रॉपरली वेलकम नहीं किए। आज अगर आप किसी जगह पे जाते हो, इनवाइटेड होते हो आप, लेकिन आप देखते हो कि उसने दूसरा गेस्ट को बहुत एंटरटेन किया, आपको भी इनविटेशन दिया है नो मैटर what, but आपको उतना ज़्यादा नहीं किए। आपका कुछ प्रॉब्लम्स भी नहीं था उस इंसान के साथ, फिर भी ऐसा हुआ। फिर क्या दूसरे बार जब वो इनविटेशन देगा क्या आप जाओगे? नहीं जाएंगे आप, क्योंकि सबका अपना अपना जो है सेल्फ रेस्पेक्ट होता है, डिग्निटी है, राइट, इज्जत होता है, वो इज्जत नहीं खोना है। सो यहाँ पे ये इंसान जो है आपको अपने ज़िंदगी में वेलकम करके भी जैसे अनदेखा अनसुना कर दिया। जब उनको लगा कि नहीं, मुझे अभी ज़रूरत नहीं है इस इंसान का, जब ज़रूरत होगा तब मैं चला जाऊंगा, तब मैं चली जाऊंगी। जैसे आप बहुत फ्रीली अवेलेबल हो, वो आपको टेक इट फॉर ग्रांटेड तो कर ही चुके थे, लेकिन उसके साथ साथ वो आपको ऐसा भी मान रहे थे that you are easily available to them. जब भी ये फ़ोन करेंगे, जब भी ये कॉल बैक करेंगे, आप बहुत ज़्यादा उत्स-, मतलब उत्साही हो जाएंगे और आप इनके साथ जो है कनेक्शन में आ जाएंगे। गलत पता पे आपको अभी ऐसा लग रहा है कि गलत जगह पे मैंने नॉक कर दिया, ठीक है। और आपको ऐसा भी लग रहा है कि इंसान जो है आपके ऊपर इतना जादुई अंदाज में, ठीक है, आ, रिपर मतलब इम्प्रेशन डाले हैं कि आपका वहाँ से आना, उस माया जाल से निकलना बेहद मुश्किल हो रहा है। And you are somewhere stuck there, you are not at all okay with this relationship. कुछ लोगों के लिए आपको चाहिए एक स्टेबल कनेक्शन, एक हेल्दी कनेक्शन, एक अच्छा जो है स्वस्थ चाहिए ज़िंदगी, जहाँ पे बहुत ज़्यादा मेंटल प्रेशर हो वहाँ पे ऐसा नहीं चाहिए। इवन आपके पर्सन, कुछ लोगों के लिए ऐसा हो रहा है कि उनकी ज़िंदगी में कई दफ़ा में बहुत कुछ घट रहा है, अनहोनी भी हो रही है, लेकिन ये इंसान क्या कर रहे हैं ना, उसको मैनेज करने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन क्या है ना, you know, you can not escape from your scenes. आप अगर पाप करते हैं, कुछ लोग पाप करते हैं, उससे वो बच नहीं सकते, कोई भी बच नहीं सकता पाप करने से। किसी को हर्ट करना भी एक पाप होता है, किसी को प्रॉमिस करना फिर उसको पूरा ना करना, किसी के इमोशंस के साथ खिलवाड़ करना भी पाप होता है। सो ये इंसान को वही हो रहा है। Now they are also facing and experiencing trauma in their life, but क्या वो आपको कहेंगे? नहीं। कुछ लोगों के लिए अगर आपके पर्सन आपके साथ हेल्दी कनेक्शन में है, तभी भी ये इंसान डिले कर रहे हैं। ऐसा नहीं कि उनके पास कुछ पैसा नहीं है या उनके घर से लोग मान नहीं रहे हैं, ठीक है, ये खाम खा इस रिलेशनशिप को और कॉम्प्लिकेटेड बना रहे हैं, क्योंकि इस इंसान का जो दिमाग है ना वो सही दिशा पे नहीं चल रहा है। उनको लग रहा है कि उनके पास जो भी है, जैसा भी है, वो पूरा नहीं है। They are not satisfied. और जब कोई इंसान तृप्त नहीं होता, उसके आत्मा तृप्त नहीं होती, तब तक वो उसको ढूंढते रहते हैं। सो, ये इंसान क्या ढूंढ रहे हैं? They are searching you know what, they are searching for you know reputation, you know they are searching for you know more money और ज़्यादा सेटिस्फेक्शन और प्लेजर उनके लाइफ में। सो, ये इंसान ऐसा नहीं कि ये नहीं चाहते रिलेशनशिप इम्प्रूव हो, लेकिन फर्स्ट प्रायोरिटी उन्होंने दिया है करियर के ऊपर या अपने फ्यूचर के ऊपर। वो देखना चाहते हैं कि किसी का हो ना हो, बस उनका करियर ब्राइट रहना चाहिए। अभी हम देख लेते हैं कि इंसान का क्या है एक्चुअली, वेरीफाई करते हैं why the sun card is there. Sun card यहाँ पे किस लिए है? Ace of Pentacles. So they really want to initiate it, करना चाहते हैं कि ये नहीं है अब तक, एक महीना या एक साल से ऐसा चल रहा होगा, ठीक है। So they want to put the efforts in that, but did they put? कुछ लोगों के लिए कर रहे हैं, लेकिन शायद हो सकता है कि आपने उनको ब्लॉक कर दिया, आप नहीं चाहते हो। द टावर, यहाँ पे टावर क्यों है? Why this tower is there? Six of cups. यहाँ पे पास्ट जो है, जैसा होता है ना कि पहले ज़माने में लोग अलग संस्कृति, अलग कहीं ना कहीं पे जो है प्रैक्टिस होता था। रात को लोग जल्दी जल्दी सो जाते थे, सुबह सुबह उठते थे, डिनर टाइम पे करना, लंच टाइम पे करना, ब्रेकफास्ट टाइम पे करना, संस्कृति अलग लोग करते थे पुराने ज़माने में। अभी मॉडर्न जनरेशन में बहुत सारे मोबाइल्स, गैजेट्स आने की वजह से लोग लेट तक जागते हैं, ऑफिस का ज़्यादा काम हो जाता है, लेट ऑफिस से आते हैं, व्यवसाय प्रॉब्लम्स में आ जाते हैं, ज़्यादा मेहनत करना पड़ता है और ज़्यादा कंपटीशन हो रहा है, ठीक है, दिमाग पर सब कुछ स्ट्रेस आ जाता है। So you know what they are thinking is like that previous days were the golden days. पहले जो ज़माना था या पहले जो समय उन्होंने आपके साथ बिताया वो बहुत ज़्यादा सुनहरा था, अभी और नहीं है क्योंकि आप नहीं हो। डेथ, यहाँ पे डेथ कार्ड क्यों है?
जस्टिस। तो उनको ऐसा लग रहा है कि उन्होंने आपके साथ ब्रेकअप करके बिल्कुल गलत किया है कुछ लोगों के लिए, और अगर ये रिलेशनशिप अभी भी कंटिन्यूएशन में है तो भी ये इंसान जो है उनके कहीं ना कहीं पे एक साइकोलॉजी में तो है ही ना कि, अ, in their subconscious mind they know that जो भी वो कर रहे हैं वो अच्छा नहीं है। अगर आप दोनों एक साथ शादीशुदा हैं, उनको ऐसा लग रहा है कि शायद वो आपसे सेपरेशन चाहते हैं या आप उनसे सेपरेशन चाहते हो, लेकिन ये नहीं होना चाहिए। अगर आप उनके साथ बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स में हो इसी वक्त, तो इनको ऐसा लगता है कि ठीक है पहले मैं क्या करूँगा, पहले मैं क्या करूँगी, पहले प्रॉब्लम्स को हटाना पड़ेगा, फिर हम दोनों आमने सामने बैठेंगे, फिर सॉल्व करेंगे, कोर्ट कचहरी नहीं करेंगे। उस तरह से उनको भी लगता है। The magician, why there is magician. और अगर आप ऑलरेडी डिवोर्स की कगार पे है तभी भी उनको ऐसा लगता है कि नहीं होना चाहिए, बस बस नहीं होना चाहिए। अगर हो जाए तो वो मेरा किस्मत है, अगर ना हो तो वो मेरा कुछ किस्मत होंगे हम कि नहीं हुआ, बट ये बिल्कुल नहीं चाहते। ओके, द मैजिशियन, देखो यहाँ पे नाइट ऑफ स्वॉर्ड्स, सो काफ़ी डिटरमाइंड है। किस चीज़ के लिए डिटरमाइंड है? पहले तो अपना करियर को सेटअप करना, उसमें देखना तरक्की। अगर उन्होंने आपको इग्नोर किया था या अवॉइड करने की कोशिश की, उसके primary reasons first of all तो करियर ही था। नाइन ऑफ स्वॉर्ड्स यहाँ पे क्यों है? Why there is nine of swords? यहाँ पे नाइन ऑफ स्वॉर्ड्स क्यों है? देखो फाइव ऑफ स्वॉर्ड्स। अगर आप सुबह सुबह किसी के साथ फाइट करते हो ना, पूरा दिन आपका बेकार जाएगा, रात के टाइम पे भी सपना आएगा। अगर आपने तब तक, ठीक है, उस चीज़ को सुलह नहीं किया तब तक, ठीक है। यहाँ पे क्या है, उनका बहुत ज़्यादा चिंताएँ हैं। एक तो है कि, अ, उनके ऑर्गेनाइजेशन में जहाँ पे भी वो काम कर रहे हैं प्रेजेंटली, बिल्कुल ऐसा चल रहा है, लोग रेजिग्नेशन दे रहे हैं, उनके ऊपर एडिशनल जिम्मेदारी आ रहा है। ये इंसान का जो प्रमोशन प्रॉस्पेक्ट्स था, उतना ज़्यादा उन्होंने जो उम्मीद किया था वो नहीं हो रहा है, स्ट्रेस बढ़ रहा है और इसलिए रात को ये सो नहीं पाते। जब ज़्यादा स्ट्रेस हो जाता है ना, रात को आप तब तक सो नहीं पाते। इसलिए बोला जाता है, you know, if you are also facing stress in your life, अगर आपके लाइफ में भी स्ट्रेस है तो भी आप कैमोमाइल जो टी है उसको यूज़ कर सकते हो। You can drink chamomile tea, आप ऑनलाइन से ऑर्डर कर सकते हैं या शॉप में जाके आप खरीद सकते हैं। Chamomile tea is very good, ठीक है। I am not selling anything and I don't sell, so वो आप कर सकते हो। कैमोमाइल कोई भी ब्रांड का आप ले ले सकते हैं या फेमस ब्रांड जो है उसको आप यूज़ कर सकते हैं और आप उसको इस्तेमाल कर सकते हैं हर रात के सोने से पहले, ठीक है। So you will have good sleep.
सो, यहाँ पे क्या है? Hanged man. Why there is hanged man? Why there is hanged man? We do have hanged man with the hanged man. ये इंसान आपको, अगर आप दोनों की शादी क्या है, मतलब पोस्टपोन हो गई है या कैंसिल हो गई है, या उन्होंने आपको स्टक करके रखा है, या करंट सिचुएशन में ये दिखाई दे रहा है सही में उनके दिमाग जो है अभी घूम गया है। अभी वो चीज़ों को जिस नज़रिए से देखते थे अभी वो उसको रिवर्स पोजीशन से देख रहे हैं, ठीक है, उस तरह से। So they have changed a lot. यहाँ पे स्टार कार्ड क्यों है? यहाँ पे स्टार जो है यहाँ पे क्यों है? स्टार कार्ड यहाँ पे क्यों है? Eight of wands. So they want instant connection, they want fast connection. आपके साथ वो चाहते हैं जल्द से जल्द हो जाए, मतलब कुछ भी करना भी नहीं पड़े, एफर्ट्स करना भी नहीं पड़े, लेकिन बस हो जाना चाहिए। ओके, यहाँ पे हम देख लेते हैं what do they want. Your love is food for my heart, mind and soul, without which I can't survive a single second. आपका प्यार उनके लिए खाना है, तृप्त होना चाहते हैं। आपका प्यार वो सब कुछ उनको तृप्त कर देगा। Just like the wine gets sweeter as it gets older, you keep getting so beautiful with age. I fall a little more in love every day. जैसे वाइन को रखा जाता है, ठीक है, और वो जितना पुराना होता है, एजिंग होता है उसका, उतना वो मीठा होता है। तो आप भी अपने एज, आपका जितना एज बढ़ रहा है, आप उतना खूबसूरत होते जा रहे हो। ये अप्रिशिएट कर रहे हैं इस चीज़ को। My feelings for you will always be true, no matter the distance, I will always love you. चाहे कुछ कुछ भी हो जाए, बहुत अलग सा ही हो चुके हैं आप, लेकिन ये इंसान जो है आपको भूले नहीं है, वो आपके लिए है। मे बी वो एक्सप्रेस नहीं कर रहे हैं, मे बी कुछ परेशानी है, मे बी कुछ मिसअंडरस्टैंडिंग है, बट जैसा बोला जाता है ना कि सबकॉन्शियस माइंड पे तो वो आपके है ही। So this is all about today's reading guys. I hope you like it, and if you like, please do share and subscribe. Thank you so much for being with me. Love you a lot. Take care of yourself and bye.